नमस्कार and welcome you world affairs. मैं हूं prashant dhawan. Now Israel आज के समय दुनिया भर में ट्रेंड कर रहा है। जो वहां पर प्रोटेस्ट हो रहे हैं, जो सीन सामने आ रहे हैं israel से, they are shocking. यहाँ पे आप देख पाओगे जेरूसलम में लोग सड़कों पे हैं, israel का झंडा लेकर आग लगा रहे हैं, प्रोटेस्ट कर रहे हैं, कैसे भी करके अपने प्राइम मिनिस्टर को ये कह रहे हैं कि गलत काम मत करो। और सबसे बड़ी बात आप नोटिस करोगे, इन प्रोटेस्टर्स के बीच में ये पोस्टर बड़ा फेमस है। इस पोस्टर पे जरा ध्यान दीजिए। यहाँ पे आपको दिखेंगे डोनाल्ड ट्रंप, व्लादिमीर पुतिन और israel के प्राइम मिनिस्टर बेंजामिन नेतन्याहू। और नीचे यहाँ पर एक और इन्होंने स्लोगन लिखा हुआ है, यहाँ पर लिखा है कि no one is above the law. Now यहाँ पे मैं ये बात क्लियर कर दूं कि जो प्रोटेस्ट अभी israel में हो रहे हैं, इसका फिलिस्तीन से कोई रिलेशन नहीं है, इसका यूएसए रशिया से भी कोई रिलेशन नहीं है। यहां पर प्रोटेस्टर्स बस एक बात सामने रख रहे हैं कि नेता जितना भी बड़ा हो, कोई भी हो, no one is above the law, कानून तोड़ोगे तुमको जेल होनी चाहिए। तो ये एक एग्जाम्पल के रूप में बस पुतिन और ट्रंप को ऐड किया गया है। इनको अगर और नॉलेज होती तो शायद और लीडर्स को भी यहाँ पर ऐड करते। मगर यहाँ पे आपका क्वेश्चन ये आएगा कि अच्छा ठीक है, अभी मोटा मोटा इतना समझ में आ गया कि israel फिलिस्तीन का कुछ इशू नहीं है, israel की जो जनता है ये अपने प्राइम मिनिस्टर पर बहुत ज़रा गुस्सा है। ओके, बिल्कुल ये बात ठीक है। और israel के प्राइम मिनिस्टर अपनी जनता को कह रहे हैं कि प्लीज़ वॉयलेंस मत करिए, हम सब एक ही देश के नागरिक हैं, बिहेव रिस्पॉन्सिबली, और ये जो सारा इशू है हम इसको रिजॉल्व कर सकते हैं। अब ये स्टेटमेंट एक प्राइम मिनिस्टर पता है कब देता है? तब देता है जब इतना ज़्यादा प्रेशर आ जाए उस पर कि पूरी दुनिया में जो भी उस कंट्री की Embassy है उसको भी शट डाउन होना पड़े, क्योंकि सरकार में इंटरनली इतना डिवीजन हो चुका है। कई israel के जो मंत्री हैं ये नेतन्याहू के खिलाफ खड़े हो गए हैं, जनता इनके खिलाफ खड़ी है, Embassy शट डाउन हो रही है। इंडिया में भी जो israel की Embassy है ये शट डाउन हो चुकी है इस प्रोटेस्ट की वजह से। अब यहाँ पे आप कहोगे अच्छा ठीक है, मगर नेतन्याहू ने ऐसा क्या कर दिया? हम तो समझते रहे कि नेतन्याहू बड़े पॉपुलर लीडर हैं, बड़े कैरिज्मेटिक लीडर हैं, ऐसा क्या हो गया कि इनकी जनता, इनके मिनिस्टर हाथ धो के इनके पीछे पड़े हैं? इस वीडियो में सब कुछ क्रिस्टल क्लियर मैं करूंगा, बहुत ज़्यादा सिंप्लीफाइड लैंग्वेज में मैं आपको बताऊंगा कि हुआ क्या है। जो israel में आप प्रोटेस्ट देख रहे हैं ये 7 जनवरी 2023 से चल रहे हैं और अभी भी ये प्रोटेस्ट कंटिन्यू रहेंगे। कोई बड़ी बात नहीं है कि ये प्रोटेस्ट कई महीनों तक लगातार चलते रहे। हो सकता है कि आपने ये सुना हो कि जी ये प्रोटेस्ट जुडिशियल रिफॉर्म से रिलेटेड है। अब इसका मतलब क्या होता है? क्या कोई बोरिंग बात है? नहीं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एज ए डेमोक्रेसी हमें भी पता होना चाहिए इसके बारे में।
देखो, दुनिया में कोई भी डेमोक्रेसी हो ना, उसके तीन पिलर होते हैं जिसके ऊपर पूरी इमारत डेमोक्रेसी की खड़ी होती है। एक तो होता है जी एग्जीक्यूटिव। जब मैं बात करता हूं एग्जीक्यूटिव की, तब मैं यहां पर बात कर रहा हूं प्राइम मिनिस्टर, बाकी मिनिस्टर्स, प्रेसिडेंट की। ये सब होते हैं एग्जीक्यूटिव्स, क्योंकि जो कानून बना दिए जाते हैं उनका पालन कैसे करना है वो इन पर डिपेंड करता है। एग्जीक्यूटिव कानून बनाएगा कौन? लेजिस्लेटिव, मतलब कि पार्लियामेंट, लोकसभा, राज्यसभा हमारे केस में वो कानून बनाएंगे। कानून ठीक से बन रहे हैं या नहीं, जो कानून बनाने का प्रोसेस है ये फॉलो हो रहा है या नहीं हो रहा, इसका ध्यान रखती है जुडिशरी, मतलब कि court, supreme court, high court आप कह सकते हैं। तो इंडिया के केस में आप देखो तो ये तीनों पिलर्स बिल्कुल स्ट्रांग खड़े हैं। लेजिस्लेचर स्ट्रांग है, एग्जीक्यूटिव स्ट्रांग है, जुडिशरी स्ट्रांग है। एक डेमोक्रेसी में प्रॉब्लम तब आती है जब एग्जीक्यूटिव पर ना लोगों का भरोसा कम हो जाए, एग्जीक्यूटिव की छवि खराब हो और एग्जीक्यूटिव कोशिश करे कि मैं जी बाकी जो पिलर है ना, लेजिस्लेचर और जुडिशरी, इनकी पावर कम करके ज़्यादा पावर अपने पास रख लेता हूँ। ये देखकर डेमोक्रेसी में कई लोग डर जाते हैं कि यार कुछ खराब ना हो जाए, इससे हमारे देश में कोई तानाशाह ना आ जाए। अब नेतन्याहू के केस में यही है। नेतन्याहू अगर हम इंटरनेशनली देखें तो इनकी इमेज पुतिन की तरह है, स्ट्रांग लीडर, अपने देश हित की बात करते हैं, स्ट्रांग डिसीजन लेते हैं, मगर इंटरनली आप देखोगे नेतन्याहू को कहा जाता है काफी बार करप्ट। इन पर बहुत सारे करप्शन के चार्जेस लगे हैं, हालांकि कुछ ग्राउंड लेवल पर साबित हुआ नहीं, मगर कोर्ट में काफी बार केसेस चले हैं। वेरियस तरीके से नेतन्याहू और नेतन्याहू के आसपास के जो लोग हैं इन पर करप्शन के आरोप लग चुके हैं। कई बार तो नेतन्याहू के सर्कल के लोग पनामा पेपर्स में भी पकड़े गए। सेम केस आप अगर देखो तो व्लादिमीर पुतिन का भी आपको मिलेगा। इंटरनेशनली बिल्कुल माचो मैन वाली छवि है, बहुत स्ट्रांग लीडर है, मगर इंटरनली इन पर भी बड़े आरोप लगे हैं करप्शन के। कहा जाता है कि इन्होंने बेसिकली अपने देश में जो बाकी दो पिलर हैं, जुडिशरी, लेजिस्लेचर, इन सबको तोड़ के सारी पावर अपने पास रख ली है और उसके बाद जम के करप्शन किया है। ऐसा आरोप इन पे कई लोग लगाते हैं। अब नेतन्याहू के केस में क्या होता है, पहली बात तो इनकी छवि खराब थी, ये बहुत बड़ा फैक्टर होता है। एक नेता की जब छवि खराब होना, करप्शन के चार्जेस उस पर लग गए हो, तो लोग बड़ा ध्यान से उसको ऑब्जर्व करते हैं कि ये आदमी क्या कर रहा है। तो नेतन्याहू जो रिसेंटली नवंबर 2022 में फिर से इलेक्ट हो गए as countries prime minister, Israel के पीएम बन गई है। तो इन्होंने पीएम की कुर्सी संभालते ही ना ये डिसाइड किया कि मैं देश का जो जुडिशरी सिस्टम है, देश के जो कोर्ट है, इनको कमज़ोर कर दूंगा, इनकी पावर को अपने पास रख लूंगा। मतलब कि इन्होंने ऐसे बदलाव लाने स्टार्ट कर दिए जिससे इसराइल के जो हाई कोर्ट्स हैं ये नेतन्याहू को रोक नहीं पाएंगे किसी भी कानून को बनाने से। अब फॉर एग्जांपल इंडिया में अगर हम देखें, मान लो जी कल को कोई ऐसा कानून बनाने की कोशिश करता है कि सब लोग अपने पैरों पे नहीं हाथों पे चला करेंगे, सुप्रीम कोर्ट कहेगा कि नहीं ऐसा कानून आप बना नहीं सकते, ये गलत है, तो इमीडिएटली एक प्रोसेस है, ठीक है, गलत कानून नहीं बनेगा। तो नेतन्याहू ने इस प्रोसेस को ना कमजोर करने की कोशिश करी, अपने कोर्ट्स को कमजोर करने की कोशिश करी और साथ ही साथ इनके देश में जजेस चुने कैसे जाएंगे ना, इसका प्रोसेस जो बहुत इंडिपेंडेंट था, ट्रांसपेरेंट था, उसको भी तोड़ मरोड़ कर और ज़्यादा आप कह लीजिए अपनी पावर के अंडर लाने की कोशिश करी। ना नेतन्याहू का ये कहना था कि ये सारी पावर एग्जीक्यूटिव के अंडर नहीं ला रहे, मतलब कि अपने अंडर नहीं ला रहे, ये ज़्यादातर पावर चाहते हैं कि पार्लियामेंट के पास हो। इसराइल का जो पार्लियामेंट है इसको ये कहते हैं नेसेट। मगर नेतन्याहू के जो आलोचक थे वो कह रहे थे कि देखो आपकी मेजोरिटी है पार्लियामेंट में, एक बार आपने अगर कोर्ट की पावर बिल्कुल ख़त्म कर दी तो आपको कौन रोकेगा, कल को कुछ भी कर लोगे आप। और यहाँ पे आपका एक बहुत ही ऑब्वियस सवाल ये भी आ सकता है, इन लोगों का कोई संविधान वगैरह कुछ नहीं है क्या? जैसे हमारे यहाँ तो संविधान होता है, कोई भी ऐसा कुछ अटपटा काम करना शुरू कर दे, इमीडिएटली लोग देखते हैं संविधान में क्या इसका प्रावधान है, नहीं है तो वापस जाओ। इजराइल में कोई संविधान नहीं है। जी हाँ, सबसे बड़ी प्रॉब्लम ही यही है। नेतन्याहू ये सब करने का सोच भी इसलिए पा रहे थे कि जिस तरीके से भारत में एक रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन है जो हमको प्रॉपर गाइडलाइन देता है कि आपको ये करना है ये नहीं करना, इजराइल में कोई रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन आपको नहीं मिलेगा। बेसिक सेट ऑफ लॉज हैं, उनके साथ जैसे मर्जी सरकार खेल जाए उनकी मर्जी। तो यहाँ पर मैं कहूँगा भारत में जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी, जिन लोगों ने कॉन्स्टिट्यूशन को ड्राफ्ट किया, कॉन्स्टिट्यूशन को बनाया, ये लोग भारत के लिए किसी वरदान से कम नहीं थे। क्योंकि याद रखिएगा, इंसान कभी भी करप्ट हो सकता है, इंसान कभी भी भटक सकता है, उसको एक set of rule, set of instruction चाहिए होते हैं। और कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया हमारे देश के लीडर्स के लिए यही है, एक प्रॉपर उनको डायरेक्शन मिलती है कि आपको क्या करना है क्या नहीं करना, क्या आपकी पावर होगी क्या आपकी पावर नहीं होगी। और इसलिए आपने देखा होगा हमारे देश में जो भी पीएम बन जाए संविधान के सामने माथा टेकता है। यहाँ पे आप देख पाओगे पीएम चाहे जो भी हो, पीएम का स्टेटस जैसा भी हो, संविधान के सामने माथा टेकना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये संविधान ही है जो इंडिया को एज ए स्टेबल डेमोक्रेसी बना के रखता है। अब सिंस इसराइल में कोई कॉन्स्टिट्यूशन है नहीं, नेतन्याहू ने ठान लिया कि जी जजों की पावर कम करूंगा, ज़्यादा पावर रखूंगा अपने पास, तो इनके खिलाफ प्रोटेस्ट होने स्टार्ट हो गए। और ये प्रोटेस्ट इनिशियली थोड़े बहुत थे, क्योंकि कई लोग कंफ्यूज थे, प्रोटेस्ट करे ना करे, क्या पता नेतन्याहू ठीक कर रहे हैं यहाँ पर। मगर मोस्ट रिसेंटली ना प्रोटेस्टर्स बहुत ज्यादा तब बढ़ गए जब नेतन्याहू के कैबिनेट में, जिस तरीके से अपने यहाँ होता है वित्त मंत्री, रक्षा मंत्री, नेतन्याहू के यहाँ भी मिनिस्टर्स हैं, तो नेतन्याहू के जो रक्षा मंत्री हैं ये बोल पड़े नेतन्याहू को। इन्होंने कहा कि प्लीज ये बदलाव जो तुम करना चाहते हो, देश के कोर्ट्स को कमजोर करना चाहते हो, ऐसा मत करो, ये इसराइल के लिए खराब होगा। नेतन्याहू ने उनकी बात सुनी और उसके बाद अपने डिफेंस मिनिस्टर को पोस्ट से हटा दिया, कहा कि तुम कौन होते हो, तुम रक्षा मंत्री हो, इस मैटर में बात करने वाले तुम कौन होते हो। अब जैसे ये हुआ ना, तब इसराइल का जो आम नागरिक है वो खड़ा हो गया। बहुत से लोगों को क्लियरली अब दिखने लग गया कि नेतन्याहू के सर पे इस वक्त पावर सवार हो चुकी है, ये अपने मिनिस्टर्स की भी बात नहीं सुन रहे। जब रक्षा मंत्री खुद आकर कह रहा हो कि रहन दो, ये मत करो, आप गलत काम कर रहे हो, तो आप एक बार सुन लो। सीधा उनको नौकरी से निकाल देना, पोस्ट से हटा देना, ये दिखाता है कि नेतन्याहू इस वक्त डिस्कनेक्ट हो चुके हैं रियलिटी से, बाकी कंट्री क्या चाहती है उससे ये डिस्कनेक्ट हो चुके हैं। तो इसलिए यहाँ पे इसराइल की बहुत बड़ी आबादी सामने आ गई, प्रोटेस्ट किए और प्रोटेस्ट इतने बड़े स्केल पर हुए कि इसराइल के आर्मी चीफ ने खुद कहा कि a storm is brewing at home, हमारे घर में एक बहुत बड़ा एक स्टॉर्म खड़ा हो गया है। और इन्होंने ये भी एडमिट किया कि सिचुएशन कभी भी इतनी खराब नहीं थी, बाहर से कोई कंट्री अटैक करे हम झेल लेते हैं, मगर हमारे देश के नागरिक खुद ही जब सरकार का ऐसा विरोध करेंगे तो something needs to be done, और इसलिए नेतन्याहू को झुकना पड़ा। आपने ये कहावत सुनी होगी, जनता जनार्दन। जनार्दन कृष्ण जी को भी कहते हैं, जनता भगवान का ही रूप होती है काफी बार, और इसराइल के केस में यही देखने को मिला, जनता के प्रेशर को देखकर फाइनली नेतन्याहू को पीछे हटना पड़ा और इन्होंने कहा कि अच्छा ठीक है, जुडिशल ओवरहॉल जो मैं बदलाव करना चाहता था जुडिशरी से रिलेटेड, अभी के लिए मैं नहीं करूंगा। और अब पॉसिबिलिटी है कि शायद ये जो प्रोटेस्टर्स हैं ये भी थोड़े बहुत शांत हो जाएं, बट इसराइल का जो ये केस है ना, ये दुनिया भर की डेमोक्रेसीज को भी इम्पैक्ट करेगा। कल को जो नेतन्याहू ने करने की कोशिश करी, कोई और करता है किसी देश में, तो पॉसिबिलिटी है कि इसी टाइप का प्रोटेस्ट हो। और फाइनली मैं आपको यही बता दूं कि मैंने और unacademy की टीम ने मिलकर एक upsc एग्जाम के लिए टेस्ट सीरीज प्रिपेयर करी है। ये टेस्ट सीरीज का प्राइस है ग्यारह सौ रुपये, मगर अभी unacademy में पच्चीस परसेंट डिस्काउंट चल रहा है, तो आपको एक मैसिव प्राइस ड्रॉप दिखेगा इस टेस्ट सीरीज में। तो कमेंट सेक्शन में जाइए, यहाँ पे आपको लिंक मिलेगा, the best test series you can buy, इस लिंक पर करिए क्लिक और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं ये टेस्ट सीरीज। डिस्काउंट पाने के लिए सिंपली कोड यहाँ पर डालिए PD10 और आप देखोगे आप ये टेस्ट सीरीज सिर्फ एट हंड्रेड एंड थर्टी थ्री रुपीज़ में परचेज कर पाएंगे। इसमें आपको बहुत सारे टेस्ट मिलेंगे जो, जो upsc प्रीलिम्स में प्रिपरेशन करने के लिए आपकी बहुत हेल्प करेंगे। So purchase this test series, support world affairs. इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.